कई बार अमीर बनने की हर कोशिश नाकाम होती दिखती है। बहुत सारे प्रयासों के बाद भी पैसों की तंगी दूर नहीं होती है। ऐसे में समुद्री नमक के टोटके या उपाय आपके बहुत काम आ सकते हैं। नमक के बिना भोजन अधूरा सा लगता है। बिना नमक के कोई शायद ही भोजन करता होगा। कई सालों से भोजन बनाने में समुद्री नमक का उपयोग किया जाता है। स्वाद बढ़ाने के अलावा नमक के और भी कई सारे उपयोग हैं। वास्तुशास्त्र में कई तरह के दोषों और समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए नमक को काफ़ी उपयोगी माना गया है। नमक के टोटके बहुत ही तेजी से अपना असर दिखाते हैं। आइए आज हम आपको नमक के कुछ ऐसे उपाय बताने जा रहे हैं जिन्हें करने से चमत्कारी परिणाम प्राप्त होते हैं, साथ ही ये मालामाल बनाने में भी उपयोगी हो सकते हैं। नमक के उपायों के कई सारे लाभ हैं। वास्तुशास्त्र में नमक के ऐसे कई तरह के उपाय बताए गए हैं जो कि घर के हर कोने की नकारात्मक ऊर्जा को खत्म कर देते हैं, साथ ही सकारात्मक ऊर्जा का संचार करते हैं। इसके अलावा ये धन संबंधी सभी परेशानियों को दूर करने में भी बहुत कारगर होते हैं। अगर घर पर बुरी नज़र का साया है तो उसे दूर करने में भी नमक के उपाय काफ़ी प्रभावी साबित होते हैं। यदि आपके यहाँ लगातार पैसों की तंगी बनी रहती है तो कांच के गिलास में पानी भरें और उसमें एक चम्मच नमक डालें। गिलास को घर के दक्षिण पश्चिम कोने में रख दे, इससे धन की हानि नहीं होगी। इस पानी को हर हफ्ते बदलते रहें। घर की कलह और बीमारियों को दूर करने के लिए बाथरूम में कांच की कटोरी में समुद्री नमक का पाउडर भरकर रख दें। हर हफ्ते ये नमक बदलते रहें। घर में सुख शांति बढ़ेगी, साथ ही समृद्धि भी आएगी। आय में वृद्धि, कर्ज से मुक्ति। आय में वृद्धि या धन की आवक बढ़ाने के लिए आप हर रविवार को नमक के पानी से पोछा लगाएं। इसके लिए पोछा लगाने के पानी में दो चम्मच समुद्री नमक डालें। इससे धन की आवक बढ़ेगी और देखते ही देखते कर्ज भी उतर जाएगा। बुरी नज़र से निजात पाने के लिए यदि किसी बच्चे को बार बार नज़र लगती है तो हफ्ते में एक बार नहाने के पानी में एक चुटकी समुद्री नमक डालकर नहलाएं। इसके अलावा एक गिलास पानी में एक चम्मच नमक डालकर बच्चे के सिर के ऊपर से सात बार घुमाएं। इस उपाय को करने से नज़र दोष से मुक्ति मिलती है।